दोस्तों नमस्कार, मैं सर्वेश एक बार फिर आपका Jai Ho Study चैनल पर स्वागत करता हूं। आज हम लोग RO/ARO के लिए जो हम लोगों की टेस्ट सीरीज़ चल रही है उस टेस्ट में से एक और टेस्ट आपके लिए लेके आया हूं और 140 टेस्ट हैं, 140 क्वेश्चन हैं इसमें, ठीक है। किसी भी तरीके के पेड कोर्स के लिए या टेस्ट सीरीज़ के लिए आपको नंबर दिया हुआ है nine four five three double seven five zero three nine, इस पर संपर्क कर सकते हैं या seven nine zero five three zero nine seven two seven, इस पर व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो बिना देर किए हुए करते हैं। 140 क्वेश्चन है जिनकी आने की आपकी बहुत संभावना और एक तरीके से पूरा रिवीजन है आपका। तेज़ी से करेंगे, ठीक है। जहाँ आवश्यकता होगी वहीं पर मैं आपको इसका एक्सप्लेनेशन दूंगा, नहीं तो सीधा आपको आंसर बताते हुए चलूँगा, ठीक है। पिछली बार आप लोगों में से कुछ लोगों ने कहा था कि सर बड़ा नहीं दिख रहा है, तो मैं इस बार आपको जूम करके पूरे क्वेश्चंस कराऊंगा ताकि आप लोगों को एग्जैक्टली अच्छा दिखे, ठीक है ना। तो पहला क्वेश्चन है कि उत्तर प्रदेश को पूर्व में किस नाम से जाना जाता था? तो ये ज़्यादातर बच्चों को पता होगा, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ। देखिए, उत्तर प्रदेश को पूर्व में संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के उस राष्ट्रीय उद्यान का नाम बताइए जो कि बाघ आरक्षित भी है। ए गिर राष्ट्रीय उद्यान, बी दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, सी कान्हा राष्ट्रीय उद्यान और डी मानस राष्ट्रीय उद्यान। तो इसका आंसर आप सबको पता होगा कि इसका आंसर जो सही है वो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है। इसके अलावा आप लोग गिर राष्ट्रीय उद्यान गुजरात, कान्हा मध्य प्रदेश और मानस असम, इनको भी याद रखिएगा, आपको मैच करने के लिए आ जाते हैं। अगला है, उत्तर प्रदेश से उत्तरांचल को कब अलग की-, अलग किया गया? याद रखिएगा कि, अ, जब, अ, उत्तरांचल को एक अलग राज्य के रूप में बनाया गया था तब उसका नाम उत्तरांचल था और बाद में उसको अब उत्तराखंड कहने लगे हैं। तो ये जो हुआ वो न-, 9 नवंबर 2000 को हुआ। हो सकता है आपसे एग्जैक्ट तिथि पूछ ले, तो ये 9 नवंबर 2000 को घटित हुआ, ठीक है ना। उसके बाद बाद में इसका 2007 में नाम बदल करके उत्तराखंड कर दिया गया था, तब उस समय उत्तरांचल ही बोलते थे उसको। अगला क्वेश्चन देखिए आप, अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से उत्तर प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? A Kathak, B Kathakali, C Bhakra sorry Bhangra और डी कुचिपुड़ी। तो इसका सही आंसर है आपका कथक, ठीक है। लखनऊ घराना बहुत फेमस है इसके लिए, ठीक। बाकी भांगड़ा तो आप सबको पता ही है, पंजाब से आता है, ठीक। कथकली केरल का है और कुचिपुड़ी जो है वो, अ, अन्य राज्य से, आंध्र प्रदेश से आता है, ठीक है।
इसके बाद देखिए, उत्तर प्रदेश के किस जिले में महान हिंदी उपन्यासकार मुंशी प्रेमचंद का जन्म हुआ था? ठीक, तो ए ऑप्शन है Allahabad, B option Kanpur, C Lucknow, D Varanasi. तो इसका सही उत्तर है डी वाराणसी। इसमें एक चीज़ और आप याद रखिएगा कि मुंशी प्रेमचंद को जब लिखना स्टार्ट नहीं किया था उन्होंने, शुरुआत में वो जो है धनपत राय नाम से कुछ लिखते थे। उनका ओरिजिनल नाम जो था वो था धनपत राय श्रीवास्तव। धनपत राय श्रीवास्तव। पूछ सकते हैं आपसे कि मुंशी प्रेमचंद का वास्तविक नाम क्या था। प्रारंभ में कुछ उन्होंने अपनी रचनाएं जो है धनपत राम राय नाम से की, लेकिन बाद में फिर मुंशी प्रेमचंद नाम से करना प्रारंभ कर दिया था। ठीक है, तो इसका सही उत्तर डी वाराणसी है। मैंने अच्छे से इसको हाईलाइट कर दिया है, कोई कंफ्यूजन मत रखिएगा अपने दिमाग में। अगला है, भारत भारतीय संघ में उत्तर प्रदेश के कितने राज्य या केंद्र शासित प्रदेशों के साथ सीमा साझा करता है? मतलब उत्तर प्रदेश कितने के साथ करता है? तो देखिए इस ये प्रश्न कई बार आता है और बच्चे इसको गड़बड़ करते हैं। देखिए इसका सही उत्तर है सी नौ, सॉरी इसका सही उत्तर है सी नौ। और यहाँ आप ये भी याद रखिएगा कि आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है, आठ राज्य और एक केंद्र शासित प्रदेश के साथ उत्तर प्रदेश अपनी सीमा साझा करता है। और क्षेत्रफल की दृष्टि से अगर देखें तो चौथे नंबर पर आता है उत्तर प्रदेश। तो यहाँ याद रखिएगा आठ राज्य प्लस एक केंद्र शासित प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, भारत कला भवन संग्रहालय उत्तर प्रदेश के किस शहर में स्थित है? बहुत प्यारे क्वेश्चन बनाए हैं सारे। A Lucknow, B Agra, C Allahabad, D Varanasi. ठीक है, तो इसका सही उत्तर है डी वाराणसी। सबको मैं हाईलाइट करते जा रहा हूं ताकि आप लोगों को कोई भी ये कंफ्यूजन ना हो कि कब, सॉरी इसका आंसर क्या है। पिछली बार कुछ लोगों ने इसको लेकर के शिकायत या अपनी नाराज़गी जताई थी। अगला देखिए, अगला क्वेश्चन है, राज्य पुनर्गठन अधिनियम को पारित करने के साथ कब उत्तर प्रदेश को संयुक्त प्रांत के रूप में बनाया गया था? ऑप्शन ए है एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस, ऑप्शन बी है एक जुलाई उन्नीस सौ बीस, ऑप्शन सी है एक मई अट्ठारह सौ अट्ठासी और ऑप्शन डी है अगस्त उन्नीस सौ पचास। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए एक अप्रैल उन्नीस सौ सैंतीस। ठीक है, इस दिन इसको संयुक्त प्रांत के नाम से बनाया गया था। अगला क्वेश्चन पे चलते हैं।
नौवा क्वेश्चन, I hope आप सबको बहुत साफ क्लियर क्लियर दिख रहा होगा। ठीक है, पूछ रहा है निम्नलिखित में से किसके मध्य क्षुद्र ग्रह बेल्ट पाया जाता है? ए पृथ्वी और मंगल, बी बृहस्पति और शनि, सी मंगल और बृहस्पति, डी शनि और अरुण। तो आप याद रखिएगा कि इसका सही आंसर है मंगल और बृहस्पति। ऑप्शन सी सही है, मंगल और बृहस्पति। ठीक, अगला है निम्नलिखित सितारों में से किसको पल्सर के नाम से भी जाना जाता है? A red giant, B white dwarf, C neutron star, D massive star. ठीक, तो इसका भी ठीक आंसर है सी, यानी न्यूट्रॉन स्टार को भी, न्यूट्रॉन स्टार को पल्सर के नाम से भी जाना जाता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सी रूपांतर चट्टान नहीं है? A gneiss, B conglomerate, C quartzite, D schist. ठीक, तो इसका सही उत्तर है बी कॉन्ग्लोमेरेट एक रूपांतर चट्टान नहीं है, बाकी जेनेसिस, क्वार्ट्जाइट और शिस्ट ये रूपांतर चट्टान है। अगला देखिए, हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ऑप्शन ए है मालदीव्स, ऑप्शन बी है मेडागास्कर, ऑप्शन सी है लक्षद्वीप, ऑप्शन डी है सुमात्रा। ठीक, तो इसका सही उत्तर है मेडागास्कर, बी। मेडागास्कर जो है वो हिंद महासागर का सबसे बड़ा द्वीप है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय रेगिस्तान नहीं है? ए आटाकामा, बी अरब सागर, सॉरी अरब, सी गोबी और डी कालाहारी। तो इसका सही उत्तर है गोबी का रेगिस्तान जो है वो एक समशीतोष्ण रेगिस्तान है। ध्यान रखिएगा ये किस किस्म का रेगिस्तान है, मैं यहाँ लिख देता हूँ, समशीतोष्ण रेगिस्तान है, ठीक है। और बाकी जो है वो उष्णकटिबंधीय रेगिस्तान है। इसके अलावा गोबी जो है वो मंगोलिया में इसका विस्तार है, मंगोलिया, ये भी आप लोग याद रखिएगा। एक क्वेश्चन आजकल इस तरीके का पूछ रहा है, ठीक है। इसके बाद अगला क्वेश्चन है, सहारा रेगिस्तान में बहने वाली गर्म स्थानीय हवा को किस रूप में जाना जाता है? ए हबूब, बी काराबुरन, सी जुरान, डी हरमटन। ठीक है, फिर से सुन लीजिए एक बार। सहारा मरुस्थल में बहने वाली गर्म स्थानीय हवा को किस रूप में जाना जाता है? ए हबूब, बी काराबुरान, सी जुरान और डी हरमटन। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है डी ऑप्शन हरमटन, हरमटन। ठीक, फिर कह रहा है अंधी घाटी कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन ए नदी घाटी क्षेत्र, ऑप्शन बी शुष्क क्षेत्र, ऑप्शन सी कास्ट क्षेत्र, ऑप्शन डी ग्लेशियर क्षेत्र। तो इसका सही उत्तर है कास्ट क्षेत्र। अगला है जेट स्ट्रीम क्या है? सोलवा क्वेश्चन, जेट स्ट्रीम क्या है? ए ट्रोपोस्फीयर के ऊपर हिस्से में तेजी से उड़ने वाली पहरिया या हवाएं कहना चाहिए इसको। ठीक है, दूसरा बी महासागरीय वर्तमान, इसके ऑप्शन कुछ ठीक से टाइप नहीं है। सी वायु होना चाहिए था यहाँ पे। सी मानसूनी मानसून हवाएं और डी इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता देता हूँ कि इसका सही उत्तर लगभग लगभग ये होना चाहिए, जेट स्ट्रीम ट्रोपोस्फीयर के ऊपर भाग में तेजी से उड़ने वाली वेस्टर्लीज है। ठीक है, तो मैं यहाँ लिख देता हूँ क्या है, वेस्टर्लीज यानी पछुआ पवनें, वेस्टर्लीज हैं। ठीक है, तो इसका सही उत्तर अब जो है क्या हो जाएगा, ए, ऑप्शन ए इसका एकदम ठीक उत्तर होगा। ठीक है ना। अगला है सागौन और साल किसके उत्पाद हैं? ठीक है, ऑप्शन ए है उष्ण कटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन, ऑप्शन बी है उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन, ऑप्शन डी है उष्णकटिबंधीय कांटा वन और ऑप्शन डी है अल्पाइन वन। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन। उष्णकटिबंधीय शुष्क पर्णपाती वन का उत्पाद होते हैं साल और सागौन के वृक्ष। अगला क्वेश्चन है, भारतीय वायुसेना अपने संख्या 18 फ्लाइंग बुलेट्स नामक स्क्वाड्रन को light combat aircraft LCA Tejas के बेड़े के साथ कोयम्बटूर के पास सुल्लूर बेस पर संचालित करने के लिए तैयार है। इसका प्रक्षेपण कौन करेगा?
बेटा तुम ये वो नल खुला छोड़ा है।
A
अभी तो खुला है।
A R K S Bhadauria, B Birendra Singh Dhanoa, C Anil Khosla, D Harjeet Singh Arora. ठीक है, तो ये इसका सही उत्तर है ए आर के एस भदौरिया। अगला है, दुनिया में प्राकृतिक रबड़ का अग्रणी उत्पादक कौन है? A Bharat, B Indonesia, C Malaysia, D Thailand. Option एक बार फिर से सुन लीजिए, दुनिया में प्राकृतिक रबड़ का अग्रणी उत्पादक राज्य कौन है? ठीक, ऑप्शन ए है Bharat, option B Indonesia, option C Malaysia और ऑप्शन डी थाईलैंड। तो याद रखिएगा कि थाईलैंड जो है वो दुनिया का सबसे बड़ा वर्तमान में उत्पादक राज्य है। वैसे इनमें बदलते रहते हैं मलेशिया, इंडोनेशिया और इसमें। और भारत जो है उसके बारे में भी थोड़ी सी जान लीजिए बात। भारत रबड़ उत्पादन के, ये प्राकृतिक रबड़ की बात हो रही है, प्राकृतिक रबड़ के उत्पादन में चौथे स्थान पर है। ठीक है, भारत प्राकृतिक रबड़ के मामले में चौथे स्थान पर है। ठीक, लेकिन फिर भी यहाँ पे ये भी याद रखिएगा कि भारत की रबड़ खपत इतनी अधिक है कि उसके बावजूद हमको क्या करना पड़ता है, रबड़ का आयात करना पड़ता है। अगला क्वेश्चन है, ड्रेकन्सबर्ग किसका एक पर्वत है, यानी कहाँ पर है? ऑप्शन ए है बोत्सवाना, ऑप्शन बी है नामीबिया, सी दक्षिण अफ्रीका और जमाई। देखिए इस तरीके के क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आप लोग एटलस थोड़ा सा साथ में रखा करिए और उसको देखें ताकि आपकी मेमोरी में वो बैठ जाए। ठीक है ना, तो इसका सही उत्तर है दक्षिण अफ्रीका में ड्रेकन्सबर्ग पर्वत आपको मिलेगा। उसके बाद अगला आइए, भूमध्य रेखा निम्न में से किस एक से होकर गुजरती है? देखिए A Cameroon, B Costa Rica, C Kenya, B Venezuela. ठीक है, तो जो भूमध्य रेखा है वो इन देशों में सिर्फ केन्या से होकर के गुजरती है। ठीक है, और किसी देश से होकर के नहीं गुजरती है। फिर अगला क्वेश्चन है, कील नहर किसको जोड़ती है? ठीक है, कील नहर किसको जोड़ती है? ए कैरेबियन सागर और प्रशांत महासागर, बी बेरिंग सागर और चुक्ची सागर, सी लाल सागर और भूमध्य सागर, डी बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर।
ठीक है, तो इसका सही उत्तर है डी, बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर। ठीक है, इसका सही उत्तर है डी, बाल्टिक सागर और उत्तरी सागर। देखिए यहाँ पे ये जान लीजिएगा, कील नहर जिसे 1948 में कैसर विल्हेम के रूप में जाना जाता था, जर्मन राज्य श्लेस्विग होल्स्टीन में अंठानवे किलोमीटर लंबी नहर है और उत्तरी नहर ब्रंट्सब्यूटेल में उत्तरी सागर को बाल्टिक सागर से जोड़ती है। ठीक है, अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा ओवर पॉल्यूशन का परिणाम है? यानी कि बहुत तेजी से अगर जनसंख्या बढ़ती है तो उसका क्या परिणाम होगा? प्राकृतिक संसाधनों का पर्याप्त भंडारण, ये तो नहीं हो सकता। ठीक है, बी, भूमि और अन्य नवीकरणीय संसाधनों पर दबाव, जंगल की मात्रा का बढ़ाना, डी, पानी की कमी को दूर करें। तो सही क्या है इसका उत्तर? भूमि और अन्य नवीकरणीय संसाधनों पर दबाव। ठीक है, अगला देखिए। अच्छा, आप लोगों को एक और सलाह है कि जब आप ये पेपर सॉल्व करें या जब ये चलेगा तब उस समय आप लोग अपने मोबाइल को लैंडस्केप मोड पे ले लें, तो आपको साफ दिखाई पड़ेगा एकदम। और उसकी जो सेटिंग्स में जा कर के वीडियो क्वालिटी है उसको 360 पर कर दें तो एकदम ठीक दिखेगा आपको। अगला है, प्रोजेक्ट टाइगर किस वर्ष शुरू किया गया था? ए 1973, बी 1980, सी 1982, डी 1988। ठीक है, तो प्रोजेक्ट टाइगर जो है, जो हमारे देश का बंगाल टाइगर है, उसको उसकी आबादी को बढ़ाने के लिए, उसको विलुप्ति से बचाने के लिए 1973 में शुरू किया गया था। तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए। अगला है, गंगा एक्शन प्लान किस वर्ष शुरू किया गया था? ए उन्नीस सौ चौरासी, बी उन्नीस सौ पचासी, सी उन्नीस सौ छियासी और डी उन्नीस सौ नब्बे। ठीक है, तो गंगा एक्शन प्लान जो है 14 जनवरी 1986 को शुरू किया गया था। ठीक है, लिख देता हूँ मैं, गंगा एक्शन प्लान 14 जनवरी 1986 में स्टार्ट किया गया था। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, वर्ष 2011 में भारतीय राज्य या संघ शासित प्रदेशों में से किसका लिंग अनुपात निम्नतम है, यानी कि न्यूनतम किसका है? ठीक है, अब इसमें राज्य और संघ शासित प्रदेश दोनों ले लिए गए हैं। ठीक है, ऑप्शन है आपका ए हरियाणा, बी जो है ऑप्शन वो है आपका दमन एवं दीव, तो सी ऑप्शन है पंजाब और डी ऑप्शन है दादरा नगर हवेली। तो जैसे कि मैंने कहा कि यहाँ पे देखिए ध्यान से आपके भारतीय राज्य भी पूछा है और संघ शासित प्रदेश भी पूछा है, तो अब दोनों को मिला के आपको बताना है। तो अगर दोनों को मिला करके हम देखें तो हमारा सही उत्तर होगा दमन एवं दीव। ठीक है, क्यों? क्योंकि दमन और दीव का जो लिंग अनुपात है वो है 618, जो कि सभी में सबसे कम है। अगला क्वेश्चन देखिए, पूछ रहा है कि भाखड़ा बांध किस नदी पर बना है? ठीक है, ऑप्शन ए है रावी, ऑप्शन बी है चिनाब, ऑप्शन सी है झेलम और ऑप्शन डी जो है वो है आपका सतलुज। तो इसका सही उत्तर है आपका सतलुज। इसके बारे में कुछ और इन्फॉर्मेशन ले लेते हैं कि भाखड़ा नांगल जो बांध है वो बेसिकली बना है हिमाचल प्रदेश में। ठीक है, और इसके पीछे एक जलाशय बना है और उस जलाशय का नाम जो है वो है गोविंद सागर जलाशय। ध्यान रखिएगा, एक गोविंद बल्लभ पंत है जो रेहंद नदी पर है और ये है गोविंद सागर जो गुरु गोविंद सिंह के नाम पर है, गोविंद सागर। ठीक है, और इससे लाभान्वित होने वाले राज्य जो हैं वो हैं हरियाणा, इसके बाद पंजाब और राजस्थान, ये इससे लाभान्वित होने वाले राज्य हैं। ठीक, तो ये भाखड़ा नांगल वाला क्वेश्चन हो गया। इसके बाद देखिए 2011 की जनगणना के अनुसार बाल लिंग अनुपात किससे नीचे आकर 927 हो गया है, मतलब कि पहले कितना था और अब कितना है। ठीक है, बाल लिंग अनुपात, तो ऑप्शन ए है 904, ऑप्शन बी है 922, 919, ऑप्शन सी है 927 और ऑप्शन डी है 925। तो इसके बारे में सुन लीजिए कि जो बाल लिंग अनुपात होता है वो जीरो से छः वर्ष की आयु का जो लिंग अनुपात है उसको कहते हैं, और प्रति हज़ार पुरुष पर यह भी परिभाषित किया जाता है। जनगणना 2001 में ये दो नौ सौ सत्ताईस था, ठीक है, और अब जो है ये 919 हो गया है। तो जनगणना 2001 में ये था कितना, 927।
2001 में था 927 और अब जो है कितना हो गया है? 919 ठीक है, तो ये सही उत्तर है इसका, बी ऑप्शन। ठीक है, इसके अलावा अगला क्वेश्चन है, भारत के सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है? सैंडविच ए, दूसरा है कीटन पॉइंट, सी बंजर द्वीप और डी एलर्स एलिस द्वीप। ये गलत टाइप हुआ है यहाँ पे, इसको आप बैरन द्वीप कर लीजिए, बैरन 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 आइलैंड जो है अंडमान निकोबार द्वीप समूह में, ये ये आपका सक्रिय एकमात्र ज्वालामुखी है। और एक ज्वालामुखी जो है आपका वो निष्क्रिय ज्वालामुखी है जिसका नाम है नारकोंडम। ठीक है, दोनों ही अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। तो एक सक्रिय हो गया ज्वालामुखी, वो हो गया आपका कौन सा? बैरन, बैनर बंजर छपा हुआ है, उसका नाम बैरन है। ठीक है, अगला है, किस राज्य का जनघनत्व जन जनघनत्व सबसे कम है? A Meghalaya, B Mizoram, C Arunachal Pradesh और डी सिक्किम। ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, तो इसका सही उत्तर है अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश का जो जनघनत्व है वो सबसे कम है। और 2011 की अगर जनगणना की हम बात करें तो ये जो है आपका बनता है आपका 17 प्रति वर्ग मीटर प्रति किलोमीटर स्क्वायर, जो कि सबसे कम है। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? ऑप्शन ए है, ये नागरिकों के मौलिक अधिकारों के प्रवर्तन के लिए उपाय करता है, ये मौलिक अधिकारों का एक हिस्सा है। सी है, सुप्रीम कोर्ट देरी की जमीन पर अनुच्छेद 32 के तहत एक रिट याचिका को अस्वीकार नहीं कर सकता। डी है, अनुच्छेद 32 के तहत संरक्षण सामान्य कानून के प्रवर्तन पर भी लागू होता है, जिसका मौलिक अधिकारों से कोई लेना देना नहीं है। तो ये तीन, तो इसका सही उत्तर है सी। ठीक है, यानी कि सुप्रीम कोर्ट देरी की जमीन पर अनुच्छेद 32 के तहत रिट याचिका को अस्वीकार नहीं कर सकता। ठीक है, देरी की जमीन माने देरी का आधार। फिर अगला है, सरकार ने किसान क्रेडिट योजना कब पेश की थी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरकार ने किसान क्रेडिट कार्ड योजना कब पेश की थी? ऑप्शन ए है अप्रैल अठारह सौ तिरपन, तो ये तो हो ही नहीं सकता। ऑप्शन बी जो है ऑप्शन बी जो है वो है अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे, ऑप्शन सी जो है जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे, ऑप्शन डी जो है वो है आपका नवंबर उन्नीस सौ पंचानवे। तो सही उत्तर इसका है अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे, ठीक है ना, कि जो किसान क्रेडिट कार्ड योजना जो जारी की थी भारत सरकार ने वो अगस्त उन्नीस सौ अट्ठानवे में प्रारंभ की थी। अगला देखिए, व्यवसाय का अर्थ है, व्यवसाय का अर्थ है ए व्यापार, बी उद्योग और वाणिज्य, सी व्यापार एवं वाणिज्य, डी माल बेचना या खरीदना। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है व्यवसाय का जो व्यापार का अर्थ लिया जाता है वो उद्योग और वाणिज्य से लिया जाता है। उद्योग एक आर्थिक गतिविधि है जो तैयार उत्पादों में कच्चे माल की खरीद और प्रसंस्करण से संबंधित है जो ग्राहक तक पहुंचती है। वाणिज्य एक व्यावसायिक गतिविधि है जिसमें मूल्य के लिए वस्तु और सेवाओं के लिए विनिमय बड़े पैमाने पर किया जाता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा आपका क्या, बी, उद्योग और वाणिज्य। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस पर्यावरणविद ने सबसे पहले जैव विविधता के हॉटस्पॉट की अवधारणा प्रस्तुत की थी? ठीक है, ऑप्शन है आपके Gaylord Nelson, B Norman Myers, C John Moore और डी जूलिया बटरफ्लाई हिल। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है नॉर्मन मायर्स। ठीक है, इसके बारे में थोड़ा सा बता दूं, इन्होंने 1988 में एक एटलस जारी किया था जिसको नॉर्मन मायर्स एटलस कहते हैं, और उसमें दुनिया में हॉटस्पॉट के जितने भी क्षेत्र थे उस समय उनको इंगित किया था। 1988 में एक एटलस बनाया था इन्होंने। ठीक है, उसके बाद आगे चलिए, जैव विविधता के वर्गीकरण के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा गलत युग्म है? ठीक है, तो देखिए ऑप्शन क्या क्या है। ऑप्शन ए अल्फा विविधता समुदाय विविधता के मध्य, ऑप्शन बी बीटा विविधता समुदाय विविधता के भीतर, ऑप्शन थ्री गामा विविधता समुदाय विविधता के भीतर। नीचे दिए गए कूट से सही विकल्प का चयन करना है हमें। ए केवल दो, बी केवल तीन, सी एक और दो और डी एक दो तीन। ठीक है, तो इसके बारे में पहले से हम लोग थोड़ा समझ लेते हैं। इसका सही उत्तर है सी।
देखिए, अल्फा विविधता जो होती है वो समुदाय के भीतर विविधता होती है, ठीक है। एक ही समुदाय या निवास स्थान को साझा करने वाले विविध जीवों को संदर्भित करती है। बीटा विविधता जो है वो प्रजातियों या समुदाय के एक ढाल के साथ प्रजातियों के प्रतिस्थापन की दर को संदर्भित करती है। और गामा विविधता जो है वो कुल परिदृश्य या भौगोलिक क्षेत्र पर निवास की विविधता होती है। तो इसका सही उत्तर सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, दो अलग अलग समुदायों के बीच संक्रमणकालीन क्षेत्र के रूप में किसे जाना जाता है? A ecotone, sorry ecotype, B ecad, C ecosphere, ठीक है, डी इकोटोन, ठीक है, ये हैं इसके। और इसका सही उत्तर जो है वो है इकोटोन, डी ऑप्शन हो जाएगा इसका। दो अलग अलग समुदायों के बीच समुदाय के संक्रमणकालीन क्षेत्र के रूप में किसे जाना जाता है? इकोटोन को। ग्रीन डेवलपमेंट के लेखक कौन है? ठीक है, M J Bradshaw, M Nicholson, R H Whittaker Whittaker और डब्ल्यू डब्ल्यू एम एडम्स। ठीक है, तो ग्रीन डेवलपमेंट जो बुक है उसके लेखक जो हैं वो डब्ल्यू एम एडम्स हैं। ठीक है, अगला देखिए, अर्थ शिखर सम्मेलन किस शहर में आयोजित किया गया था? तो ये तो बड़ा चर्चित प्रश्न है, ठीक है ना। ये जो अर्थ समिट जो है वो रियो डी जेनेरियो में 1992 में, ठीक है, उन्नीस सौ बानवे में आयोजित किया गया था। तो ये डेट भी पूछ सकते हैं आपसे कब, तो 1992 में जो है इसको आयोजित किया गया था। ब्राज़ील का शहर है रियो डी जेनेरियो, वहाँ। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा राष्ट्रीय आय की माप का कोई तरीका नहीं है? ठीक है, तो ऑप्शन ए है मूल्यवर्धित विधि, ऑप्शन बी है आय विधि, ऑप्शन सी है व्यय विधि और ऑप्शन डी है निवेश विधि। तो निवेश विधि कोई तरीका नहीं है, बाकी आय विधि, व्यय विधि और वैल्यू एडेड मेथड जो हैं वो प्रचलित हैं राष्ट्रीय आय के मापन के लिए। फिर अगला क्वेश्चन है कि भारत में एक रुपये के सिक्के और नोट्स और एक रुपये से कम मूल्य वर्ग के सिक्कों को किसके द्वारा जारी किया जाता है? ठीक है, तो अगला जो इसका ऑप्शंस हैं वो हैं ए भारतीय रिजर्व बैंक, बी वित्त मंत्रालय, सी भारतीय स्टेट बैंक और D unit trust of India. ठीक, और इसका सही उत्तर है आंसर बी वित्त मंत्रालय द्वारा। ठीक है, तो इसमें इसका थोड़ा सा जान लीजिए कि भारतीय रिजर्व बैंक की जो धारा 22 है, भारतीय रिजर्व बैंक अधिनियम की धारा 22, इसके तहत एक रुपए के नोट को छोड़कर विभिन्न मूल्य वर्ग के जो मुद्रा नोट जारी करने का एकमात्र अधिकार भारतीय रिजर्व बैंक को होगा। इसके अलावा जो सिक्के हैं वो भी वित्त मंत्रालय के द्वारा जारी किए जाते हैं और इस पर जो जो एक रुपये का नोट जो है उस पर जो हस्ताक्षर होते हैं वो वित्त सचिव के हस्ताक्षर होते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आईएएस में भी एक बार इसका क्वेश्चन आया था, थोड़ा सा बदल के। क्वेश्चन है कि तारापुर समिति किसके साथ निम्नलिखित में से एक से संबंधित है? ए विशेष आर्थिक क्षेत्र, बी पूर्णता कैपिटल खाता परिवर्तनीयता और सी आपका है भारतीय अर्थव्यवस्था पर तेल की कीमतों का प्रभाव और डी आपका है विदेशी मुद्रा रिजर्व। तो इसका सही उत्तर है ये पूंजी खाते पर पूर्ण परिवर्तनीयता। ध्यान रखिएगा, कैपिटल अकाउंट या पूंजी खाते पर पूर्ण परिवर्तनीयता से संबंधित जो है तारापुर समिति का गठन हुआ था। ये गठन जो हुआ था वो 1997 में हुआ था, यानी 1997 पे रुपए की पूर्ण परिवर्तना परिवर्तनीयता को लेकर के तारापुर समिति का गठन हुआ था 1997। ठीक है, अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। इकतालीस हो गए हमारे। बयालीसवां क्वेश्चन देखिए, लेसेस फेयर का दर्शन संबंधित है। ए गांधीवादी राज्य, बी औद्योगिक राज्य, सी समाजवादी राज्य और डी कल्याणकारी राज्य। तो लेसेस फेयर का जो संबंध है वो एक पूंजीवादी राज्य या औद्योगिक राज्य से संबंधित होता है। इसका अर्थ यह है कि जो राज्य है वो सिर्फ कानून व्यवस्था देखे, बाकी बाजार में उसका हस्तक्षेप न्यूनतम हो। ठीक है ना। इसके बाद देखिए, यूपीए सरकार की भारत निर्माण योजना में निम्न में से क्या शामिल नहीं है? ठीक है, तो ऑप्शन क्या है देखिए, ऑप्शन देखिए, ए ग्रामीण जल आपूर्ति परियोजना, बी सिंचाई लाभ कार्यक्रम, सी ग्रामीण विद्युतीकरण और डी सर्व शिक्षा अभियान। तो इसमें देखिए डी जो सर्व शिक्षा अभियान है वो सम्मिलित नहीं है, बाकी अन्य ऑप्शन जो है वो सम्मिलित हैं। तैतालीस हो गया। चवालीसवां क्वेश्चन है, किस पंचवर्षीय योजना में नाबार्ड की स्थापना हुई थी? अब देखिए पंचवर्षीय योजना तो पूछना थोड़ा पुराना हो गया, लेकिन नाबार्ड की स्थापना पूछी जा सकती है आपसे, और ये भी पूछा जा सकता है कि कब ये हुआ था? तो ऑप्शन ए है पहला, बी पांचवा, सी छठा और डी आठवां। तो सबसे पहले तो आप ये जानिए कि नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो उन्नीस सौ बयासी में हुई थी। कब? वर्ष उन्नीस सौ बयासी में। एक पॉइंट ये नोट करिएगा कि नाबार्ड की स्थापना जो हुई थी 1982 में हुई थी। इसके अलावा नाबार्ड की जो स्थापना हुई थी वो शिवरामन एक समिति थी, शिवरामन समिति। ये अतिरिक्त बिंदु आप लोग नोट करते रहिएगा, ये परीक्षा में आ जाते हैं। शिवरामन समिति ने इसकी आ, मतलब सिफारिश की थी और उसके बाद ये लागू हुई तो 1982। और 1982 के दौरान जो पंचवर्षीय योजना चल रही थी वो थी छठी पंचवर्षीय योजना। तो इस प्रश्न का सही उत्तर हुआ सी, यानी छठी पंचवर्षीय योजना। देखिए मैं हाईलाइट करता जा रहा हूँ हर चीज़ को, आपको कोई शंका नहीं होना चाहिए। इसके अलावा आप लोग जो भी आपको दिक्कत होती है वो कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं उसको आगे से ठीक करने का कोशिश करूँगा। अगला है, ये पुराना प्रश्न हो गया, इसको जाने देते हैं। अगला क्वेश्चन है, 6 फरवरी को मनाए जाने वाले महिला जननांग उत्परिवर्तन के लिए इस वर्ष के अंतर्राष्ट्रीय दिवस जीरो टॉलरेंस के लिए विषय क्या है? ठीक है, फोर्टी सिक्स्थ क्वेश्चन है, तो वो है अंत महिला जननांग विकृति ए, बी ऑप्शन है उन्मुक्त युवा शक्ति, सी मेरा एक टुकड़ा और डी है गहन वैश्विक प्रयास। तो इसका सही उत्तर जो है वो है उन्मुक्त युवा शक्ति। ठीक है, अगला अगले चलते हैं। क्रिसिल क्या है? ठीक है, बहुत अच्छा प्रश्न है। क्रिसिल क्या है? Option A bank, option B बीमा company, option C depository, option D credit rating agency. ध्यान रखिएगा कि भारत जो है वो भारत की एक क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है, ध्यान रखिएगा इसको अच्छे से, क्रेडिट रेटिंग एजेंसी है। और क्रिसिल भारत की पहली क्रेडिट रेटिंग एजेंसी भी है, ठीक है ना। तो ये दो बातें आप लोग याद रखिएगा। अगला है वैश्विक प्रतिस्पर्धा रिपोर्ट निम्नलिखित संगठनों में से किसके द्वारा जारी किया जाता है? इस तरीके के प्रश्न आजकल आने लगे हैं, आप लोगों ने देखा होगा थोड़ा। तो ए विश्व व्यापार संगठन, बी यूरोपीय संघ, सी विश्व बैंक, डी विश्व आर्थिक मंच। तो इसका सही उत्तर है विश्व आर्थिक मंच। ठीक, अगला चलते हैं अगले प्रश्नों पे। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड राज्य मंत्रिमंडल ने कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के लिए प्रस्तावित इको सेंसिटिव जोन के लिए डैश किलोमीटर क्षेत्र को मंजूरी दी है। ऑप्शन ए दो सौ नवासी, ऑप्शन बी तीन सौ ग्यारह, ऑप्शन सी तीन सौ सैंतालीस, ऑप्शन डी तीन सौ सतहत्तर। तो इसका सही उत्तर जो है वो है ऑप्शन डी तीन सौ सतहत्तर। ठीक है, अगला क्वेश्चन पे चलते हैं। संविधान के किस अनुच्छेद में लोकसभा में एंग्लो भारतीय समुदाय के लिए किस प्रतिनिधित्व के तहत किया गया है? तो देखिए ये प्रश्न डाला है और इसको समझना होगा आपको ध्यान से कि अब ये नहीं रहा है, ठीक है ना। तो ऑप्शन ए तीन सौ इकतीस, ऑप्शन बी दो सौ इक्कीस, ऑप्शन सी एक सौ इक्कीस और ऑप्शन डी एक सौ उनतालीस, ठीक है। तो अब पहले तो समझ लें इसको थोड़ा सा। तो देखिए जरा, जैसे पहले जो व्यवस्था थी उसमें ये था कि अगर राष्ट्रपति को ये भान होता है कि एंग्लो इंडियन समुदाय का पर्याप्त प्रतिनिधित्व नहीं है लोकसभा में, तो वो लोकसभा में जो है दो सदस्यों को चुन लिया करता था और ये दो सदस्य जो चुने जाते थे वो आर्टिकल 331 में के तहत चुने जाते थे। इसी तरीके से विधानसभा में भी एक सदस्य चुन के आता था, विधानसभा में एक और लोकसभा में दो, ठीक है ना। अब लेकिन जो एक सौ चारवां संविधान संशोधन हुआ, ये इसमें इस व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया, यानी कि अब एंग्लो इंडियन के समुदाय के जो सदस्य हैं उनको राष्ट्रपति द्वारा मनोनीत नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो इससे कुछ चीज़ें और साफ हुई कि पहले अधिकतम सदस्य संख्या जो है जो पाँच सौ बावन हुआ करती थी, अब चूंकि उसमें से आप दो एंग्लो इंडियन घटा दीजिए तो अधिकतम जो सदस्य संख्या होगी वो कितनी हुई, पाँच सौ पचास। तो लोकसभा की अधिकतम सदस्य संख्या हो गई पाँच सौ पचास, जिनमें से पाँच सौ तैंतालीस अभी वर्तमान में हैं, शेष सीटें अभी खाली हैं, ठीक है। उसके बाद देखिए आप, भारतीय संविधान के निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद के एक भाग को लागू करने के रूप में मनरेगा योजना शुरू की गई, ठीक है। ऑप्शन ए तैतालीस, ऑप्शन बी पैंतालीस, ऑप्शन सी सैंतालीस, ऑप्शन डी पचास। तो ये तो आपको समझ में आ ही रहा होगा कि राज्य के नीति निर्देशक तत्व में जो है ये है, और ये आर्टिकल तैतालीस के तहत ये हुआ, ठीक है, आर्टिकल 43। अगला है, संविधान में संशोधन की शुरुआत की जा सकती है केवल लोकसभा में, बी केवल राज्यसभा में, सी केवल राज्य विधानसभाओं में, डी संसद का कोई भी सदन। तो एक चीज़ तो आप समझ ही रहे हैं कि राज्य विधानसभाओं को शक्ति प्राप्त नहीं है संविधान संशोधन की, तो सी ऑप्शन तो हो ही नहीं सकता। फिर अनुच्छेद 368 में संविधान संशोधन का जिक्र किया गया है और वहाँ ये बताया गया है कि संविधान संशोधन की व्यवस्था जो है संसद के किसी भी सदन से प्रारंभ हो सकती है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि संसद का कोई भी सदन। अगला है, निम्नलिखित में से किस संवैधानिक संशोधन में भारतीय संविधान का आधिकारिक पाठ हिंदी में प्रकाशित करने के लिए अधिकृत किया? ऑप्शन ए सत्तावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी, बी अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी, सी उनसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी, डी साठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ अट्ठासी। तो आपका सही उत्तर है बी अट्ठावनवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ सतासी। अगला है, संविधान के किस अनुच्छेद में यह प्रावधान है कि प्रत्येक राज्य शिक्षा के प्राथमिक स्तर पर मातृभाषा में शिक्षा के लिए पर्याप्त सुविधा प्रदान करने का प्रयास करेगा? तो ये जो बात है वो आर्टिकल 350 ए में है। ठीक है, 350 ए में ये व्यवस्था की गई है कि राज्य जो है वो क्या करेगा, जो प्राथमिक स्तर पर जो मातृभाषा है उसमें शिक्षा प्रदान करने का प्रयत्न करेगा। ठीक, इसके बाद देखिए अगला प्रश्न है, स्वतंत्र श्रम पार्टी के संस्थापक कौन थे? ठीक है, ऑप्शन ए है आर श्रीनिवासन, ऑप्शन बी है B R Ambedkar, option C है सी राजगोपालाचारी, ऑप्शन डी है लाला लाजपत राय। तो देखिए इसको समझिए कि स्वतंत्र श्रम पार्टी की जो स्थापना है, या इसको इंग्लिश में शायद आपने नाम सुना होगा इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी। अब शायद आप ये जान जाएं कि इसके संस्थापक कौन थे। तो इसका संस्थापना की थी वो की थी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने। तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और उन्होंने ये जो स्थापना की थी वो 1936 में की थी। ये भी याद रखिएगा, कभी-कभी क्रोनोलॉजी पूछ लेता है, ठीक है ना। इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी की स्थापना 1936 में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने की थी और फिर आगे उन्होंने इसी के माध्यम से 1937 में जो है चुनाव लड़ा केंद्रीय विधानसभा का, ठीक है ना। अगला है दिनेश गोस्वामी समिति, ठीक है। दिनेश गोस्वामी समिति ने क्या सिफारिश की? ए, राज्य स्तर के चुनाव आयोग का गठन, बी, लोकसभा चुनावों की सूची प्रणाली, सी, संसदीय चुनाव की सरकारी फंडिंग और डी, संसदीय चुनाव के लिए स्वतंत्र उम्मीदवारों की उम्मीदवारी। तो दिनेश गोस्वामी जो समिति थी उसने संसदीय चुनाव की सरकारी फंडिंग को लेकर के जो है अपना सिफारिश दी थी, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा सी। अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। कह रहा है केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? ठीक है, केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है? ऑप्शन ए छः वर्ष या पैंसठ वर्ष की आयु, ऑप्शन बी छः वर्ष या बासठ वर्ष की आयु, ऑप्शन सी पाँच वर्ष या बासठ वर्ष की आयु, ऑप्शन डी तीन वर्ष। ठीक है, तो आज अगर हम देखें तो आज की डेट में से इनमें से कोई भी ऑप्शन ठीक नहीं है। अगर पुरानी बात करें तो पुराने हिसाब से अगर हम देखें तो इसका सही उत्तर जो है वो अलग होगा, लेकिन आज की डेट में जो केंद्रीय सूचना आयुक्त है उसका कार्यकाल पूरी तरह से निर्भर करता है जो पूर्व में जो व्यवस्था थी उसमें ये था कि पाँच वर्ष की आयु या पैंसठ वर्ष जो भी पहले हो उसमें सेवानिवृत्ति होती थी। केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यकाल इतना होता था और वो पुनः अपने पद पर चुने जाने के लिए या नियुक्ति के लिए नहीं हो सकता था, दोबारा नहीं चुना जा सकता था। पर अभी जो नया संशोधन हुआ उसमें यह है कि केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यकाल उतना होगा जितना सरकार द्वारा माना जाएगा, इसके अलावा पैंसठ वर्ष से अधिक नहीं होगा, ठीक है ना। तो अब आज की डेट में केंद्रीय सूचना आयुक्त का जो कार्यकाल है वो सिर्फ उतना या तो सरकार द्वारा तय किया गया हो, सरकार द्वारा तय किया जाए जितना, सरकार द्वारा, मैं लिख दे रहा हूँ, सरकार द्वारा तय किया जाए, इसमें किसी को कोई भ्रांति ना रहे, इसलिए अच्छे से इसको देख लीजिएगा। सरकार द्वारा तय किया जाए या अधिकतम पैंसठ वर्ष तक, ठीक है। तो अब ये सरकार ने अपने पास रखा है कि एक केंद्रीय सूचना आयुक्त का कार्यकाल कितना होता है, ठीक है ना। तो वो जितना सरकार चाहेगी उतना होगा, वो समय समय पर उसको बदलाव कर सकती है। अगला है, अगला क्वेश्चन देखिए, निम्न में से कौन सा अन्य तीन से भिन्न स्थिति में है? ए पिछड़ा वर्ग आयोग, बी वित्त आयोग, सी राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग और डी चुनाव आयोग। देखिए हैं तो ये सभी आयोग, लेकिन अगर आप देखें तो पिछड़ा वर्ग आयोग, वित्त आयोग और चुनाव आयोग, ये तीनों के तीनों जो हैं संवैधानिक आयोग हैं, इनको संवैधानिक मान्यता प्राप्त है, ठीक है। पिछड़ा वर्ग आयोग जो है वो आपके आर्टिकल 340 में है। उसके बाद जो आपका वित्त आयोग है वो आर्टिकल 280 में है और चुनाव आयोग जो है वो अनुच्छेद 324 में है। जबकि एक जो राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग है वो एक संविधान इतर निकाय है। तो इस तरीके से हम देखें तो ये इनसे भिन्न है और इस प्रश्न का उत्तर सी हो जाएगा, ठीक है ना। अगला प्रश्न आइए, संसद द्वारा किसी आपातकालीन अवधि के अनुसमर्थन के लिए निम्नलिखित में से कौन सी सीमा है? ए चौदह दिन, बी एक महीना, सी तीन महीना, डी छः महीना, ठीक है। तो आर्टिकल तीन सौ बावन में इसका उल्लेख है और यहाँ बताया गया है कि ये एक महीने हो सकती है, एक महीने तक, ठीक है। अगला है, एक नाम मात्र का भागीदार डैश है जिसके पास व्यापार या उसके मुनाफे में कोई वास्तविक रुचि नहीं है, ठीक। दूसरा है, जब तक किसी अन्य लाभ बंटवारे के अनुपात में कोई समझौता ना हो, मुनाफे में बराबर की हिस्सेदारी के लिए प्रवेश किया जाता है। सी अन्य भागीदारी कृत्यों के लिए उत्तरदायी नहीं है। डी तीसरे पक्ष के लिए सक्षम नहीं है। तो एक नाम मात्र का भागीदार वो है जिसके पास व्यापार या उसके मुनाफे में कोई वास्तविक रुचि नहीं है, उसको जो है नाम मात्र का भागीदार कहा जाता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है, न्यायिक समीक्षा का अर्थ है कि सुप्रीम कोर्ट सभी मुद्दों पर अंतिम प्राधिकरण है। बी राष्ट्रपति के खिलाफ आरोपों की जांच कर सकता है। सी उच्च न्यायालय न्यायालयों द्वारा तय किए गए मुद्दों की समीक्षा कर सकता है। और डी राज्य के किसी भी कानून को अवैध घोषित कर सकता है, ठीक है।
तो ये जो न्यायिक समीक्षा का अधिकार है वो हम लोगों ने यूएसए के संविधान से लिया है, ठीक है। और उसके साथ ये है कि जो सर्वोच्च न्यायालय है वो राज्य, राज्य में यहाँ संघ सरकार भी आ जाएगी और केंद्र सरकार, राज्य के किसी भी कानून को समीक्षा कर सकता है और अगर वो संविधान के मूल ढांचे के विरुद्ध है तो उसको वो शून्य घोषित कर सकता है। तो ये इसका उत्तर सही हो जाएगा। अगला देखिए, किसी राज्य सरकार ने जोकुटपुई नामक जनजातीय सांस्कृतिक महोत्सव का आयोजन किया, किस राज्य सरकार ने? A Assam, B Sikkim, C Meghalaya, D Mizoram. तो ये सही उत्तर है मिजोरम। अगला है, निम्न में से कौन सा सही है? ए नरम लोहा कठिन फेरोमैग्नेटिक पदार्थ है, बी अल्नीको एक नरम फेरोमैग्नेटिक पदार्थ है, सी उच्च पर्याप्त तापमान पर फेरोमैग्नेट एक पैरामैग्नेट बन जाता है, और डी है उपरोक्त सभी। ठीक है, ये आपके पास ऑप्शन है। तो इसका सही उत्तर है सी, कि उच्च ता, पर्याप्त तापमान पर फेरोमैग्नेट एक पैरामैग्नेट बन जाता है। ठीक है ना। तो फेरोमैग्नेटिक गुण तापमान पर निर्भर करता है। बेसिकली उच्च पर्याप्त तापमान पर फेरोमैग्नेट जो होता है वो पैरामैग्नेट में बदल जाता है। नरम लोहा एक नरम फेरोमैग्नेटिक सामग्री है और अल्नीको एक कठिन फेरोमैग्नेटिक सामग्री है। तो ये उल्टे लिखे हुए हैं। अगला है, बड़ा गर्व का था ये जब ये चीज़ हुई थी हमारे देशवासियों के लिए। पोखरण परमाणु परीक्षण 1974 का आधिकारिक कोड नाम क्या था? A smiling Buddha, B thunderbolt, C flying Garuda और डी अग्नि परीक्षा। तो जो पहला जो हमारा परमाणु परीक्षण हुआ था उसका जो कोड नेम था वो था स्माइलिंग बुद्धा। तो इसका जो अर्थ होगा वो, वो सॉरी ऑप्शन होगा वो होगा ए स्माइलिंग बुद्धा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा भारत का पहला परमाणु संयंत्र है? A Narora, B Kalpakkam, C Tarapur और डी कोटा। देखिए तो आपका जो सबसे पुराना परमाणु संयंत्र है वो है कौन? तारापुर। तारापुर परमाणु संयंत्र जो है वो सबसे पुराना परमाणु संयंत्र है। इसकी जो स्थापना हुई थी वो 1969 में हुई थी, 1969 में।
ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। एक पिकोग्राम बराबर कितना होता है? ठीक है, तो ये द्रव्यमान नापने की इकाई है एक्चुअली पिकोग्राम। ए दस की घात माइनस छः ग्राम, बी दस की घात माइनस नौ ग्राम, सी दस की घात माइनस बारह ग्राम और डी दस की घात माइनस सोलह ग्राम। तो इसका सही उत्तर है दस की घात माइनस बारह ग्राम। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रकाश की तीव्रता को मापने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपक्रम उप, उपकरण कौन सा है? A anemometer, B chlorometer, C luxmeter, D altometer. तो इसका सही उत्तर है लक्समीटर। अगला है, शेविंग के लिए किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग किया जाता है? ए अवतल दर्पण, बी साधारण दर्पण, सी उत्तल दर्पण, डी इनमें से कोई नहीं। तो शेविंग के लिए बेसिकली अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है और उत्तल दर्पण का प्रयोग मोटर कार, मोटर गाड़ी में जो पीछे के जो वाहन आते हैं उसमें किया जाता है। तो इसका सही उत्तर है ए अवतल दर्पण। अगला है, मूत्रालय के पास किस गैस के कारण एक तेज गंध आती है? A sulphur dioxide, B chlorine, C ammonia, D urea. तो मूत्रालयों के पास जो तीव्र गंध आती है वो अमोनिया की बेसिकली गंध है, ठीक है ना, तो अमोनिया के कारण आता है। अगला है, चूहे का जहर बनाने के लिए किस रासायनिक पदार्थ का उपयोग होता है? A ethyl alcohol, B methyl isocyanide, D C potassium cyanide और डी एथाइल आइसोसाइनाइड। तो इसका सही उत्तर है चूहे के लिए पोटेशियम साइनाइड का प्रयोग होता है, या फिर एक और चीज़ है जिसका यूज होता है जिसका नाम है जिंक फॉस्फाइड। जिंक फॉस्फाइड इसका भी उपयोग जो है चूहे मार दवाई बनाने के लिए किया जाता है, चूहे के जहर के रूप में किया जाता है। फिर कह रहा है कि दूध को, दूध कुछ समय के लिए खुले में रखने पर खट्टा क्यों हो जाता है? ए कार्बनिक एसिड के कारण, बी लैक्टिक एसिड के कारण, सी साइट्रिक एसिड के कारण, डी एसिटिक एसिड के कारण। ठीक है, तो बेसिकली दूध जो है जो खट्टा हो जाता है वो लैक्टिक एसिड के निर्माण के कारण हो जाता है, लैक्टिक एसिड बन जाता है इसके कारण। बाकी जो एसिटिक अम्ल जो है वो आपका होता है सिरके में, साइट्रिक अम्ल नींबू में पाया जाता है, कार्बनिक एसिड आपकी कोल्ड ड्रिंक्स वगैरह में होता है, ठीक है ना।
अगला देखिए, खाद्य सामग्री के संरक्षण के लिए निम्न में से कौन से पदार्थ का उपयोग किया जाता है? A citric acid, B potassium chloride, C sodium benzoate, D sodium chloride. तो खाद्य जो पदार्थ होते हैं उनके परिरक्षण के लिए या संरक्षण के लिए सोडियम बेंजोएट का प्रयोग किया जाता है। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। अगला है, विमान के टायर में हवा भरने के लिए किस गैस का इस्तेमाल किया जाता है? A hydrogen, B nitrogen, C helium और डी नियॉन। ठीक है, तो विमान के टायर में जो हवा भरी जाती है उसमें बेसिकली नाइट्रोजन भरी जाती है। अगला है, फाइव किंगडम वर्गीकरण किसके द्वारा किया गया है? A Whittaker, B Haeckel, C Linnaeus और डी कोपलैंड। तो फाइव किंगडम वर्गीकरण जो किया गया था वो वाइटेकर के द्वारा किया गया था। ठीक, अगला, मनुष्यों द्वारा आमतौर पर पेशाब में कौन सा विटामिन उत्सर्जित हो जाता है? Vitamin A, vitamin D, vitamin C, vitamin E. तो ध्यान रखिएगा कि मनुष्यों द्वारा जो है, जो विटामिन सी है इसका आमतौर पर जो है उत्सर्जन कर दिया जाता है। कारण क्या है कि विटामिन दो प्रकार के होते हैं, एक जल में घुलनशील और दूसरे वसा में घुलनशील। तो जो विटामिन सी है वो जल में घुलनशील विटामिन है, इसलिए जितना शरीर को आवश्यक होता है वो तो यूज हो जाता है शरीर में, बाकी जो होता है वो मूत्र के साथ बाहर उत्सर्जित हो जाता है। तो इसका सही उत्तर है विटामिन सी। अगला देखिए, रक्त को हृदय से बाहर ले जाने वाली बड़ी रक्तवाहिका को क्या कहा जाता है? ए नसें, बी धमनी, सी केशिका और डी तंत्रिका। तो इसका सही उत्तर है बी धमनी। ठीक है, अगला है, क्षय रोग किस कारण से होता है? या क्षय रोग माने टीबी, ट्यूबरक्लोसिस, या और एक नाम से इसको जाना जाता है तपेदिक। ठीक है ना, तो एक संक्रामक रोग है और किस किससे होता है? ए बैक्टीरिया से, बी वायरस से, सी कवक से और डी प्रोटोजोआ से। तो ये एक बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। ठीक है ना, तो ये हो जाएगा इसका उत्तर। अगला है, साइमन कमीशन ने निम्नलिखित वायसराय के बीच किस काल में भारत का दौरा किया था? इनमें से किसके बीच में दौरा किया था? A Lord Irwin, B Lord Chelmsford, C Lord Willingdon, D Lord Wood. तो साइमन कमीशन ने लॉर्ड इरविन के काल में दौरा किया था भारत का, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा ए। फिर कह रहा है कई उद्योगों में टिन, स्टील और तांबे को किससे प्रस्थापित किया जाता है? ठीक है ना, ऑप्शन है ए मिट्टी के पात्र, ऑप्शन बी है उच्च शक्ति ग्लास फाइबर, ऑप्शन सी है प्लास्टिक और ऑप्शन डी है इन सभी से। ठीक है, तो वास्तव में टिन, स्टील और तांबे को इन सभी से प्रतिस्थापित किया जा रहा है, तो इसका सही उत्तर होगा डी। फिर कह रहा है चट्टानों में पनपने वाले पौधों को क्या कहते हैं? A epiphytes, B halophytes, C xerophyte और डी लिथोफाइट्स। तो चट्टानों में जो पौधे पनपते हैं उनको लिथोफाइट्स कहते हैं। लिथो या लिथोस्फीयर या इसको ये होता है चट्टान एक्चुअली। अगला है, कौन सा घोल सबसे अधिक संकेंद्रित है? 10 मिलीलीटर घोल में 6 ग्राम विलेय, बी घोल के 50 मिलीलीटर में 20.5 ग्राम विलेय, सी 120 मिलीग्राम घोल में 30 ग्राम विलेय और डी घोल के 2 मिलीलीटर में विलेय का 2.6 ग्राम। तो इसका सही उत्तर है डी, घोल के 2 मिलीलीटर में विलेय के 2.6 ग्राम। ठीक है, अगला है, ग्रामीण इलाकों से शहरी इलाकों के आबादी का परिवर्तन कहा जाता है। एक पारिस्थितिक परि पदचिन्ह, बी भूमि संरक्षण, सी शहरीकरण, डी आधारिक संरचना। ठीक है, तो इस चीज को कहते हैं पारिस्थितिक पदचिन्ह। ठीक है, अगला देखिए, तीजन बाई किस कला से संबंधित थी? बुर्रा कथा, बी पंडवानी, सी लावणी और डी नौटंकी। तो जो तीजन बाई थी वो बेसिकली पंडवाजी पंडवानी एक लोक कला है उसके लिए प्रसिद्ध थी, तो इसका उत्तर हो जाएगा पंडवानी। ठीक है, उसमें वो महाभारत के दृश्यों का मंचन और लोकगीत के माध्यम से करा करती थी, बड़ी प्रसिद्ध हुई। अगला देखिए, मांदा लिखा हुआ है, मंदा नहीं है, ये मांडा है, मांडा, मांडा, सॉरी मांडा। ठीक है, अब आपको मिलाना है, तो मांडा तो जम्मू कश्मीर में है, सबसे उत्तरतम स्थल है सिंधु घाटी सभ्यता का, और दैमाबाद जो है महाराष्ट्र में है, कालीबंगा आपका राजस्थान में है और राखीगढ़ी जो है वो आपका हरियाणा में है। तो इस तरीके से ये उत्तर हो गया आपका, सही उत्तर इसका हो जाएगा आपका सी।
अगला है, किस स्थान पर हड़प्पा संदर्भ में एक हाथी दांत का पैमाना पाया गया है? A Kalibangan, B Lothal, C Dholavira और बी बनवाली। तो सही उत्तर इसका है लोथल। लोथल जो एक बंदरगाह नगर हुआ करता था सिंधु घाटी सभ्यता से, वहाँ पर हाथी दांत का पैमाना पाया गया है। और ये लोथल जो है वो भारत के गुजरात में है, गुजरात में। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में क्या संकलित है? ए भजनों का संग्रह, बी कहानियों का संग्रह, सी शब्दों का संग्रह, डी युद्ध का पाठ। वैसे इसके जो ऑप्शन बनना चाहिए वो है इसमें स्तुतियों का संग्रह, एक्चुअली स्तुतियों का संग्रह ये होना चाहिए। लेकिन अब यहाँ निकटतम उत्तर अगर हम लगाएं तो क्या हो जाएगा? भजनों का संग्रह। देवताओं का स्थिति गान है मूलतः। अब देखिए अगला पूछ रहा है कि बुद्ध द्वारा धर्मांतरित अंतिम व्यक्ति निम्नलिखित में से कौन है? A Anand, B Vasumitra, C Goshal और डी सुबद्ध। तो इसका सही उत्तर है डी सुबद्ध। मक्खली बुद्ध गोशाल ने तो अलग ही एक आजीव आजीवक संप्रदाय की स्थापना करी थी। आनंद शुरुआत के दिनों से ही बुद्ध के शिष्य हो गए थे। सुबद्ध वो व्यक्ति थे जिनको दीक्षित किया था अंतिम व्यक्ति के रूप में बुद्ध ने। अगला है, नैनार कौन थे? ए शैव संत, बी शाक्त संत, सी वैष्णव संत, डी सूर्योपासक। तो जो नैनार थे वो वास्तव में शैव संत हुआ करते थे। शैव संतों का एक समुदाय था नैनार, ठीक है। और वैष्णव जो होते थे उन उनका जो संत थे उनको कहते थे अलवार। तो शैव नैनार और वैष्णव अलवार, ठीक है। इसके बाद देखिए निम्नलिखित में से कौन सा सुमेलित नहीं है? ऑप्शन ए एलोरा गुफाएं शक, ऑप्शन बी मीनाक्षी की गुफाएं, सॉरी कौन सा सुमेलित है? मीनाक्षी मंदिर पल्लव, सी खजुराहो मंदिर चंदेल, डी महाबलीपुरम मंदिर राष्ट्रकूट। ठीक है, तो एक एक करके देखते जाएंगे कि, कि कौन सा वाला किसने किसके काल में बना या नहीं। ठीक है, महाबलीपुरम के जो मंदिर थे उनका निर्माण कराया था किन्होंने? पल्लवों ने। तो महाबलीपुरम हो गया पल्लव। ठीक है। एलोरा की गुफाओं का निर्माण कराया था चालुक्यों ने। ठीक। और खजुराहो का जो मंदिर है उनका निर्माण कराया था चंदेलों ने। तो सही उत्तर हो जाएगा इसका खजुराहो के मंदिर चंदेल। अगला है, गुलाम वंश का पहला शासक कौन था? A Iltutmish, B Qutubuddin Aibak, C Razia और डी बलबन। तो गुलाम वंश का जो प्रथम शासक था वो कुतुबुद्दीन ऐबक था। हालांकि इसने कभी भी सुल्तान की उपाधि धारण नहीं की, मलिक और सिपाह सालार की उपाधि से ही सीमित रहा। और इसने जो है 1206 से 1210 तक शासन किया। और फिर एक दिन एक पोलो के जैसा खेल होता है चौगान, चौगान चौगान खेलने के दौरान इसकी मृत्यु हो गई थी। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि किसकी मृत्यु चौगान खेलने के दौरान होती है। अगला क्वेश्चन है, अलाउद्दीन खिलजी के सेनापतियों में से कौन मंगोलों के खिलाफ लड़ते हुए मारा गया था? A Zafar Khan, B Nusrat Khan, C Alp Khan, D Ulugh Khan. तो इसका सही उत्तर है जफर खां। ठीक है, 1299 में जब कुतलुग ख्वाजा के नेतृत्व में मंगोलों का आक्रमण हुआ, इसके बारे में लिख देता हूँ, 1299 में कुतलुग ख्वाजा, कुतलुग ख्वाजा के नेतृत्व में जब मंगोलों का आक्रमण हुआ उसमें जफर खां जो है मारा गया था। तो इसका सही उत्तर है जफर खां। फिर अगला है, कृष्णदेव राय ने किस शहर की स्थापना की थी? A Warangal, B Nagalpura, C Udayagiri और डी चंद्रगिरी। तो कृष्णदेव राय सांस्कृतिक मतलब एक महान शासक तो था ही। आपको एक बता दूं मैं कि बाबर ने जो अपनी तुजुके बाबरी लिखी है उसमें कृष्णदेव राय को सबसे शक्तिशाली शासक बताया है। और कृष्णदेव राय के समय में सांस्कृतिक उन्नति भी बहुत हुई। उसने एक नगर बसाया था, उसका नाम था नांगलपुरा। तो ये हो गया।
अगला देखो, निम्न अनुक्रमों में से कौन सा सही कालक्रमण क्रम इंगित करता है? शंकराचार्य रामानुजाचार्य चैतन्य, रामानुजाचार्य शंकराचार्य चैतन्य, रामानुजाचार्य चैतन्य शंकराचार्य और शंकराचार्य चैतन्य रामानुज। ठीक है, तो देखिए इसका सही ऑप्शन है ए, शंकराचार्य रामानुजाचार्य और चैतन्य। शंकराचार्य का जो काल है वो 788 में इनका जन्म हुआ था, 788 से 820 में। रामानुजाचार्य का जो कार्यकाल है वो है 1017 से 1137 के बीच, और चैतन्य का जो कार्यकाल है वो है 1486 से 1536। ठीक है, इसमें से कुछ बातें और पूछी जाती हैं, जैसे शंकराचार्य ने जिस वाद को जन्म दिया उसको कहा जाता है अद्वैतवाद। अद्वैतवाद। इसी प्रकार से रामानुज ने जिस वाद को जन्म दिया उसे कहते हैं विशिष्ट अद्वैतवाद। और चैतन्य जाने जाते हैं जो कीर्तन परंपरा है उसके लिए, कृष्ण भक्त एक चैतन्य, और कीर्तन परंपरा को जिन्होंने प्रचलित किया वो चैतन्य नहीं किया, पश्चिम बंगाल के थे नदिया, और इन्होंने किया था। अगला देखो, निम्नलिखित में से शासकों में से किसने पहले हजरत आला का शीर्षक ग्रहण किया और बाद में सुल्तान बना? हजरत आला पहले कहा, फिर उसके बाद सुल्तान बना। ठीक है, option A Bahlol Lodi, B Sikandar Lodi, C Sher Shah Suri और फिर इस्लाम शाह सूरी। तो इसका सही उत्तर जो है वो है शेरशाह सूरी। <clears throat> तो जब पंद्रह सौ उनतीस में शेर खान ने बंगाल का एक शासक था नुसरत शाह, उसको हरा दिया, तब उसने हजरत आला का की उपाधि धारण की थी। Then 26 जून पंद्रह सौ उनतालीस में चौसा की लड़ाई में जब उसने हुमायूं को पराजित कर दिया, तब उसने शेरशाह का खिताब धारण किया और अपने नाम का खुतबा पढ़वाया, सिक्के चलवाए और फिर सुल्तान बना। ठीक है, तो ये 95 क्वेश्चन हो गए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसके शासनकाल के दौरान उपनिषदों का फारसी में अनुवाद किया गया था? उपनिषदों का फारसी अनुवाद किया गया। Option A Shahjahan, ठीक है, option B Akbar, option C Jahangir और ऑप्शन डी औरंगजेब। तो देखिए शाहजहां का एक पुत्र था जिसका नाम था दारा शिकोह। ठीक है, कहते हैं कि उस समय की जो हिंदू जनता थी वो औरंगजेब के स्थान पर दारा शिकोह को पसंद करती थी। ठीक है, और इसकी बड़ी रुचि थी हिंदू संस्कृति में, और इसने उपनिषदों का अनुवाद सिर्रे अकबर के नाम से कराया था, सिर्रे अकबर के नाम से कराया था इसने। ठीक है, दारा शिकोह बहुत विद्वान भी था, तो उसी के काल में तो ये तो शासक हुआ नहीं, तो शासक उस समय कौन था? शाहजहां। ठीक है ना, तो इसका सही उत्तर हो जाएगा शाहजहां। करा किसने था, करवाया किसने था? दारा शिकोह ने, और हुआ किसके काल में था? शाहजहां के काल में। अगला देखिए, आपको मैच करना है किसका कौन था। ठीक है, तो अब सबसे पहले देखिए आप यहाँ पर गोवा, सॉरी पौंडीचेरी, पौंडीचेरी के बाद फिर देखिए आप गोवा, फिर ट्रेंगपेर और फिर सदरस, और दूसरी तरफ लिखे हैं फ्रेंच, पुर्तगाली, डेनिश, डेन। अब देखिए यहाँ पे कि इसको आपको मिलान करना है, तो अगर आप मिलान करेंगे तो यहाँ पर पौंडीचेरी में पुर्तगालियों का भी अधिकार रहा, वैसे गोवा पुर्तगालियों के लिए ज़्यादा जाना जाता है। गोवा में डेन आए, ट्रैंकोबेर में डच आए और सदरस में फ्रेंच आए, और बाद में फ्रेंच पौंडीचेरी में भी आए थे। ठीक है ना, तो इस तरीके से अगर हम इसको मिलाएं तो इसका सही विकल्प हो जाएगा ए। फिर कह रहा है 1802 में बसीन की संधि किनके बीच हुई? ठीक है, ए अंग्रेज और बाजीराव प्रथम, बी अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय, सी फ्रेंच और बाजीराव प्रथम, डी डच और बाजीराव द्वितीय। तो इसका सही उत्तर है अंग्रेज और बाजीराव द्वितीय के बीच में बसीन की संधि हुई थी, 31 दिसंबर 1802 को हुई थी। ठीक है, उसके बाद तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध किससे संबंधित है? Sir John Shore, B Lord Wellesley, C Lord Hastings और डी कॉर्नवालिस। तो इसका सही उत्तर है लॉर्ड हेस्टिंग्स। लॉर्ड हेस्टिंग्स के समय में जो है इसका मार्कस हेस्टिंग्स भी कहते हैं, इन इनके समय में तीसरा आंग्ल मराठा युद्ध हुआ था। फिर कह रहा है कि अट्ठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय बहादुर शाह ने निम्नलिखित में से किसे साहेब आलम बहादुर का शीर्षक दिया था? A Azimullah, B Birjis Qadar, C Bakht Khan और डी हसन खां। तो उस समय बहादुर शाह ने बख्त खां को साहिब आलम बहादुर का खिताब दिया था। फिर अगला क्वेश्चन है, वागेरा विद्रोह कहाँ पर हुआ? वागेरा विद्रोह कहाँ पर हुआ? A Surat, B Poona, C Calicut और डी बड़ौदा। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है कि बागेरा जो विद्रोह हुआ था वो बड़ौदा में हुआ था। ठीक, बड़ौदा। उसके बाद देखिए अगला, एक तरफ समाचार पत्र दिया हुआ है, दूसरी तरफ ये दिया हुआ है कि किन्होंने इसको दिया। ठीक है, देखिए एक तरफ है हिंदू, फिर दूसरा है आपका सुधाकर, फिर वॉइस ऑफ इंडिया, बंगाली। ठीक है, तो इसका सही उत्तर है, देखिए जो हिंदू अखबार था वो जी सुब्रमण्यम अय्यर द्वारा चलाया गया था, सॉरी जी सुब्रमण्यम अय्यर द्वारा। सुधाकर जो था वो गोपाल कृष्ण गोखले का अखबार था और वॉइस ऑफ इंडिया जो था वो दादा भाई नौरोजी का अखबार था। बंगाली जो है वो सुरेंद्रनाथ बनर्जी का था। ठीक है, तो ये हुआ है इसका। तो इस तरीके से इसका जो विकल्प हुआ वो विकल्प होता है, इसका विकल्प हुआ डी। अगला है, एक तरफ कुछ संस्थाएं हैं, दूसरी तरफ दिया हुआ है कि उनकी स्थापना किसने की, सॉरी कहाँ हुई। ब्रह्म समाज, मानव धर्म समाज, आर्य समाज, नदवा उल उलमा, इनको मिलाना है आपको। ठीक है, तो देखिए ब्रह्म समाज की जो स्थापना हुई थी वो कोलकाता में हुई थी। ब्रह्म समाज की जो स्थापना हुई वो कोलकाता में। फिर मानव धर्म समाज की स्थापना जो हुई वो सूरत में हुई। उसके बाद आर्य समाज की जो स्थापना हुई वो मुंबई में हुई। और उसके बाद नदवा उल उलमा की जो स्थापना हुई वो लखनऊ में हुई। ठीक है, तो इस तरीके से इसका भी उत्तर जो सही है वो है डी। फिर देखिए निम्नलिखित में से 1885 में बॉम्बे प्रेसिडेंसी एसोसिएशन के संस्थापक कौन थे? A Firoz Shah Mehta, B P Anand Charlu, C M V Raghavachariar और डी एस एन बनर्जी। तो इस संस्था की स्थापना 1885 में फिरोज शाह मेहता द्वारा की गई थी। ठीक है, इसके बाद अगला है, एक तरफ आपके रा-, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन है और दूसरी तरफ उसके अध्यक्ष, तो अबुल कलाम आज़ाद, सरोजनी नायडू, मोतीलाल नेहरू, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, तो आपको बताना है कि किस किसने किसकी अध्यक्षता की। तो अबुल कलाम आज़ाद ने जो रामगढ़ में 1940 का अधिवेशन हुआ था, रामगढ़ 1940 का अधिवेशन, उसकी की थी अध्यक्षता। ठीक है, उसके बाद सरोजिनी नायडू ने, ये तो सबको पता होगा, 1925 में कानपुर अधिवेशन की अध्यक्षता की थी। मोतीलाल नेहरू ने अमृतसर अधिवेशन की अध्यक्षता 1919 में की थी। और डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद बचे तो इन्होंने बॉम्बे अधिवेशन 1934 की अध्यक्षता की। ठीक है, ये हुआ। तो इस हिसाब से इसका भी उत्तर सही क्या है, डी। अगला देखिए, फिर सूची एक को सूची दो से सम्मिलित करना है और एक तरफ आपको दिया हुआ है कुछ संस्थाएँ और दूसरी तरफ उनकी स्थापना किसने की है। ठीक है, तो पहला है अभिनव भारत सोसाइटी, दूसरा है अनुपालन समिति, तीसरा है गदर और डी है स्वराज पार्टी। तो देखिए इसमें जो अभिनव भारत सोसाइटी है इसकी स्थापना की थी बी डी सावरकर ने, बी डी सावरकर। और जो तुम्हारी अनुपालन समिति है, अनुपालन समिति की स्थापना की थी श्री अरविंद घोष ने। फिर उसके बाद जो गदर पार्टी है, गदर पार्टी की स्थापना जो की वो लाला हरदयाल ने की। और स्वराज पार्टी की जो स्थापना की वो की सी आर दास ने। तो ये हुआ। तो इस तरीके से इसका सही उत्तर जो है वह भी विकल्प डी सही है। अगला है, लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी द्वारा शुरू किया गया था। लंदन में। A Annie Besant, B B G Tilak, C M K Gandhi और डी है आपका श्यामजी कृष्ण वर्मा। ठीक है ना। तो लंदन में श्यामजी कृष्ण वर्मा ने इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी, जिसे इंडिया हाउस के नाम से भी जाना जाता था। ठीक है, और ये की गई थी आपके 1900 फरवरी 1905 में। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने की थी, फरवरी 1905 में ये स्थापना की थी। तो इसका सही उत्तर जो है वो है श्यामजी कृष्ण वर्मा।
अगला देखो, कैबिनेट मिशन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? Lord Attlee, B Stafford Cripps, C Clement Attlee, D C P Lawrence. तो ये तो एक आसान प्रश्न है, ठीक है, कि जो कैबिनेट मिशन की जो अध्यक्षता की थी वो किसने की थी? तो देखिए कि उस समय वर्ल्ड वार चल रहा था, सॉरी वर्ल्ड वार ख़त्म ही हुआ था, लेबर पार्टी की सरकार आ गई थी क्लीमेंट एटली के नेतृत्व में। तो भारत को किस तरीके से आज़ादी प्रदान की जाएगी इस सबको लेकर के एक मिशन भेजा गया था, कैबिनेट मिशन, और उसकी जो अध्यक्षता की थी वो सर पैट्रिक लॉरेंस ने की थी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है डी। अगला है, पार्टियों के सम्मेलन के किस संस्करण की मेजबानी भारत करेगा? ठीक है, मतलब कॉप, यहाँ पे पार्टियों के सम्मेलन माने कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज, तो छः सात आठ नौ इनमें से कौन सा, ठीक है। तो कॉप सेवन की जो अध्यक्षता है वो भारत के द्वारा की जाएगी, ठीक है। तो इसका सही उत्तर हुआ बी। अगला है, बैंक धोखाधड़ी पर नजर रखने के लिए भारतीय रिजर्व बैंक ने किसके अध्यक्षता मतलब किसके अध्यक्षता में एक समिति का गठन किया गया है? वाई एच मालेगांव समिति, दूसरा है ए के मिश्रा कमेटी, तीसरा है नंद कुमार सरवाड़े समिति और चौथा है एस रमन समिति। तो सही उत्तर इसका है वाई एच मालेगांव समिति, ठीक है ना। एक पांच सदस्यीय कमेटी का गठन किया है जो बैंकिंग धोखाधड़ी के विरुद्ध सिफारिशें प्रस्तुत करेगी। अगला है, भारत के संविधान के अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत भारत के किसी भी हिस्से की सुरक्षा को खतरा होने पर आपातकाल की घोषित किया जा सकता है। ए युद्ध, बी बाहरी आक्रामकता, तीन सशस्त्र विद्रोह, चार आंतरिक गड़बड़ी। और नीचे कूट से आपको चुनना है कि कौन सा सही है। एक वन टू थ्री, फिर टू थ्री फोर, फिर वन थ्री फोर और एक और दो, ठीक है। तो इसका सही उत्तर है वन टू थ्री। आंतरिक गड़बड़ी के आधार पर अब आपातकाल की घोषणा नहीं की जा सकती है। फिर अगला है, गांधी अगेंस्ट कास्ट किसके द्वारा लिखी गई? Nishikant Kolge, B Sandhya Menon, C Cale Dietrich और डी इनमें से कोई नहीं, ठीक है। तो ये बुक जो लिखी गई वो लिखी है निशिकांत कोलगे ने।
अगला है, किस राज्य के राज्यपाल के संदर्भ में निम्नलिखित पर विचार कीजिए। एक व्यक्ति को राज्य के राज्यपाल के रूप में नियुक्त होने के लिए तीस वर्ष की आयु पूरी करनी चाहिए थी। ठीक है, दूसरा ऑप्शन है, दूसरा है दूसरा है भारत का संविधान निर्दिष्ट करता है कि एक व्यक्ति को उस राज्य से संबंधित नहीं होना चाहिए जहां उसे राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है। तो इसमें ना तो एक सही है और ना ही दो सही है। ठीक है, क्यों? क्योंकि भारतीय संविधान में किसी व्यक्ति के राज्यपाल होने के लिए दो ही योग्यताओं का उल्लेख किया गया है। पहली योग्यता यह है कि वह भारत का नागरिक होना चाहिए, भारत का नागरिक हो। ठीक है, और दूसरी योग्यता ये होनी चाहिए कि उसकी आयु न्यूनतम पैंतीस वर्ष हो चुकी हो। ठीक है, पैंतीस वर्ष आयु पूरी कर चुका हो। ठीक, अब बाकी जो ये लिखा हुआ है कि भारत का संविधान निर्दिष्ट करता है कि एक व्यक्ति उस राज्य के संबंधित नहीं होना चाहिए जहां उसे राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया है, ये संविधान में नहीं लिखा है, ये परंपरा बन गया है। ये परंपरा इस तरीके से कि कोई व्यक्ति उस राज्य का राज्यपाल ना बने जहां का वो है, ताकि वहां की जो राजनीति है उसमें वो हिस्सेदारी ना ले। दूसरा एक परंपरा ये भी है कि राष्ट्रपति राज्यपाल को नियुक्त करने से पहले उस राज्य के मुख्यमंत्री से परामर्श करते हैं ताकि संवैधानिक मशीनरी जो है वो बेहतर तरीके से संचालित होती रहे। ठीक है ना, तो ये इसका हो गया। अगला है ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री पुस्तक के लेखक कौन है? A Sardar Vallabh Bhai Patel, B Jawaharlal Nehru, C M K Gandhi, D Dadabhai Naoroji. तो इसका सही उत्तर है जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, उन्होंने ये बुक जो है 1934 में लिखी थी, 1934 में ग्लिम्पसेस ऑफ वर्ल्ड हिस्ट्री नाम की बुक लिखी थी। ठीक है, इसके अलावा उन्होंने एक बुक और बड़ी फेमस लिखी है डिस्कवरी ऑफ इंडिया। तो इसका सही उत्तर जो हो गया वो हो गया जवाहरलाल नेहरू। अगला है पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? ऑप्शन ए है Kerala, sorry Uttar Pradesh, B Kerala, C Madhya Pradesh और डी महाराष्ट्र। तो इसका सही उत्तर जो है वो है केरल। पेरियार वन्यजीव अभ्यारण्य जो है वो केरल में है। अगला है तत्वबोधिनी सभा के संस्थापक कौन थे? A Debendranath Tagore, B Rabindranath Tagore, C Raja Rammohan Roy और डी गोपाल कृष्ण गोखले। ठीक है, तो इसका सही आंसर जो है वो है देवेंद्रनाथ टैगोर। और इन्होंने तत्वबोधिनी सभा की जो स्थापना की थी, सॉरी, तत्वबोधिनी सभा की जो स्थापना की थी उन्होंने, वो की थी अट्ठारह सौ उनतालीस में, 1839 में, ठीक है ना। और इन्होंने एक तत्वबोधिनी पत्रिका भी जारी की थी उस समय, ठीक है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन स्वामित्व सुरक्षा नहीं है? ए सामान्य शेयर, बी अधिमान शेयर, सी ऋण पत्र, डी बी और सी दोनों। तो इनमें से जो है ऋण पत्र जो है वो स्वामित्व सुरक्षा के अंतर्गत नहीं आता है। अगला क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सबसे बड़ा शहरी समूह कौन सा है? A greater Mumbai U A, ठीक है, बी आपका दिल्ली, सी ए बी दोनों और डी चेन्नई। तो इसका सही उत्तर है सी, ये दोनों ही बहुत बड़े हैं, ठीक है, ए बी। अगला है, हर्यक वंश से मगध का पहला शासक था। ए अजातशत्रु, ठीक है, बी अशोक, सी प्रसेनजीत और डी बिंबिसार, ठीक है। तो हर्यक वंश का जो शासक था वो था बिंबिसार, पहला शासक, और इसका पुत्र जो हुआ वो अजातशत्रु हुआ, ठीक है, दोनों ही हर्यक वंश के थे। अगला है, निम्नलिखित में से कौन एक बेमेल है? एड्स जीवाणु संक्रमण, बी पोलियो विषाणु जनित संक्रमण, सी मलेरिया प्रोटोजोआ संक्रमण, डी हाथी पांव हेलमिंथ संक्रमण। तो ये एक आसान प्रश्न है, सबको पता है ये चीज़ कि एड्स जो है विषाणु जनित होता है, यानी कि वायरस से होता है, विषाणु जनित, और इसके लिए उत्तर जो है वो एच I V virus है, ठीक है। तो ये हो गया। इसके वाला अगला प्रश्न है, भा-, जब भारत परिषद अधिनियम 1909 अधिनियमित किया गया था तो उस समय भारत का वायसराय कौन था? A Lord Morley, B Lord Minto, C Lord Ripon, D Curzon, ठीक है। तो इस चीज़ को आप यह ध्यान रखिए कि सबसे पहली बात तो इसमें ये कि इस अधिनियम को 1909 भारत परिषद जो अधिनियम है इसको मार्ले मिंटो अधिनियम के नाम से भी जानते हैं, मार्ले मिंटो अधिनियम के नाम से भी जानते हैं। और इस समय जो भारत का वायसराय था वो था लॉर्ड मिंटो। भारत सचिव लॉर्ड मार्ले था और भारत का जो वायसराय था वो लॉर्ड मिंटो था। अगला है, घटते क्रम में चीनी उत्पादन की अपनी क्षमता के अनुसार भारतीय राज्यों का व्यवस्था लगाइए। A Uttar Pradesh, B Maharashtra, C Karnataka, D Tamil Nadu. फिर इसी तरीके से महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, कर्नाटक, तमिलनाडु, फिर महाराष्ट्र, उत्तर प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक। ठीक, तो अब यहाँ देखिए कि इस समय जो शक्कर उत्पादन है उसमें उत्तर प्रदेश का स्थान फिर से प्रथम हो गया है। तो अब उत्तर होगा उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक और तमिलनाडु। अगला है बमला दर्रा स्थित है A Himachal Pradesh, B Uttarakhand, C Jammu Kashmir, D Arunachal Pradesh. तो ये जो बमला दर्रा जो है इसको बोमडीला दर्रा भी कहते हैं, बोमडीला, बोमडीला दर्रा। और ये है कहाँ? ये है आपके अरुणाचल प्रदेश में। ठीक है, तो इसका ये हो जाएगा। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक अनुच्छेद अनुसूचित जाति के लिए एक राष्ट्रीय आयोग बनाने के बारे में बताता है? ठीक है, कौन सा अनुच्छेद है जो अनुसूचित जातियों के बारे में बनाने के लिए बताता है? तो आर्टिकल 338 जो है वो अनुसूचित जाति के लिए राष्ट्रीय आयोग बनाने की बात करता है। फिर उसके बाद देखिए, कठपुतली किस राज्य से संबंधित है? A Rajasthan, B Karnataka, C Madhya Pradesh, D Uttarakhand. तो कठपुतली एक प्रकार का खेल मान लीजिए प्राचीन रंगमंच कला है जो राजस्थान से संबंधित है। फिर ये रीजनिंग का क्वेश्चन है, ठीक है, कितने सार्थक आई बी ए टी से कितने सार्थक शब्द बनाए जा सकते हैं। फिर ये भी जो है रीजनिंग का क्वेश्चन है। ठीक है, तो ये सारे तो रीजनिंग के क्वेश्चन हैं। इस तरीके से आज यहाँ पर समाप्त हुआ ये सेशन। ठीक, अगर आपको पसंद आए तो ज़रूर इसको आप लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। ठीक है, अगर आपको इसमें कोई ऐसी आ, कमी लगती है तो उसको भी निसंकोच आप बताइएगा, हम आगे उसको सुधार करेंगे। ठीक है, आपका दिन शुभ हो, धन्यवाद।